नुश्कार दोस्तो स्वागत है आग का आज के मुक्चे समाचारों में यहाँ पर आपको देखने को मिलेंगे आज की तमाम बड़ी खबरें मुक्के समाचार प्राइफिंग newज अपडेट्स के रूप में चलिए दोस्तो जान लेते हैं आज की पहली बड़ी खबर संजे सिंगी गरिफतारी के विरोध में सड़कों पर उतरी आमादमी पार्टी बिजेपी ने राज घांट पर किया बापु को नमन जिया दोस्तो दिल्ली में कतित शराब निती में घोटाला मामले में दोनों तरफ से सियासत गर्मा गई आमादमी पार्टी ने अपने इस राज्य सवा सांसद संजे सिंग की गिरफतारी का विरोत तेज कर दिया गुरुवार को दिल्ली मुंबई और पूरे में जगय जगय धरना और प्रदिशन देखने को मिला आमादमी पार्टी कारे करताओं और नेताओं ने केंद्रिय जाच एजनसी परिवर्दन निदिशाले के खिलाफ नारे बाजी की वहीं बिजेपी ने भी दिल्ली की केजरिवाल सरकार के खिलाफ मोर्चा खोल दिया और आजराजगाट पर शांती पूर्ण धरना दिया इससे पहले बुद्वार को भीजेपी ने आमादमी पार्टी दफ्तर के बाहर प्रदेशन किया था वहीं दोस्तों मुंबई में आमादमी पार्टी के कई कारे करताओं को इरासत में लिया गया दिल्ली में आमादमी पार्टी कारे करताओं ने सडक पर उतर कर विरोध जत यहां नारे बाजी की गई गुरुवार सुबहा से ही आम आदमी पार्टी मुख्याले में बड़ी संख्या में कारे करता और नेताओं के पहुचने का सिलसरा शुरू हो गया था यहाँ आम आदमी पार्टी नेताओं ने संजे सिंग के गिरिफ्तारी के खिलाफ नारे लगाए। इसके बाद दोस्तो अगली बढ़ी खबार। शिशोदिया की जमानत पर अब 12 अक्टूबर को सुनवाई सुप्रीम कोट ने ED से कहा सबुतों की कडियां जुड नहीं रही आपकी दलिलें सिर्फ अनुमान जियां दुस्तो दिली शराब घुटाले में गुरुवार को दो मामले कोट पहुँचे हैं पहला मामला सुप्रीम कोट में दिली के पूर्व डिप्टी सीम मनिश शुदिया की जमानत से जुआ था दूसरे मामले में आम आदमी पाटी के राजसबास सांसत संजे सिंग की दि पारी तेशब की यह सबूतों पर होनी चाहिए बेंच ने इडी से सवाल किया कि सरकारी गवाहा बने कारोबारी दिनेश 양ररों के बयान के अलावा सिसुदिया के खिलाब सबूत कहा है सिसुदिया को अगर Hilf कैसे मिले तो किस ने दिया और यह उन तक कैसे पहुँचा पैसे देने वाले बहुत सारे लोग हो सकते हैं जरूरी नहीं कि यह शराब से जुडा हो सबूत कहा है वहीं शराब गोटाले में ही इडी ने दिल्ली की रावेज़ेविन्यू कोट में आम आदमी पार्टी सांसा संजे सिंग की 10 दिन की रेमांड मांगी एजेंसी ने कहा कि ह इसके बाद दोस्तो अगली बड़ी खबार केंदर सरकार की तरफ से गेस्लेंडर सिर्फ 600 रुपे में मिलेगा प्रदान मंत्री ने कहा कि हमें राजस्थान को विक्सित बनाना है और आपका सपना ही मोधी का संकल्प है PM मोदी ने आगे कहा कि भाजपा का संकल्प राजस्थान को टूरिज्म में नमबर एक राज्य बनाने का है ये काम मोदी नहीं बलकि आपके एक वोट से हो सकता है आपके वोट की तागत से भाजपा सरकार बनेगी और राजस्थान परियटन में नमबर वन बनेगा पेपर लिग माफिया ने लाखों का भविश्चे खराब कर दिया है चुनाओं के समय बेरोजगारी भत्ता का वादा करने वाले लोगों ने पेपर लिग माफिया के उपर पूरी सरकार छोड़ दिये वहीं दोस्तो अपने समबुदन के दोरान PM ने फिल्म वैक्सीन वार का भी जिगरी गिया PM मोदी ने कहा कि भारत ने मैडिन इडिया वैक्सीन मना कर भारत के साथ साथ दुनिया के करोड़ों को जीवन बचाया वेक्सीन ने सब की जिंद की बचाई, कांग्रेस कोमेडीन इंडिया वेक्सीन से भी बहुत परिशानी हो रही है भारत के वेक्सीन निर्मान के प्रियासों की दुनिया में चर्चा हो रही है, हमारे वेग्यानिकों की चर्चा हो रही है यह फिल्म हर भारतिये को देखने ही चाहिए इसके बाद दोस्तो अगली बड़ी खबार भाजपा ने राहूल गांदी को नए जमाने का रावन बताया कहा वे दुष्ट धर्म और राम विरोधी उनका टार्गेट देश को बरबाद करना जिया दोस्तो भाजपा ने गुरु खत्रे में है तस्वीर के ठीक नीचे बड़े ख़रों में रावन लिखा हुआ है इसके नीचे अंग्रेजी में कोंग्रेज पार्टी प्रोडेक्शन डायरेक्ट बाई जोर्ज सोरास भी लिखा हुआ है दोस्तो आपकी जानकारी किल बता दें भाजपा ने आरोप लगाय है और इसके उपाद्यक्ष सलील सेठी कांग्रेस की भर जोड़ो यात्रा में शामिल हुए थे इसके बाद दोस्तो अगली बड़ी खबार देवरिया अत्याकार में योगी सरकार का बड़ा एक्षन SDM CO और तैसिलदार समयत 15 पर गिरी गाज जिया दोस्तो यूपी के जला देने वाले अत्याकांड में सीम योगी अधितनात ने कड़ी कार रिवाई किये इस मामले में लापरवाह, राजस्व कर्मियों और पुलिस कर्मियों पर गाज गिरी है इसमें उपजिला अधिकारी, एक शित्रा अधिकारी, दो तैसिलदार, तीन लेकपाल, एक हेड कांस्टेबल, चार कांस्टेबल, दो अलका परभारी और एक थाना परभारी को निलंबित कर दिया गया है, दरसल दोस्तों अत्याकांड की समिक्षा के दुरान मुख्य मंत्री ने कहा कि किसी भी आरूपी को बक्षा नहीं इजराएगा, आपकी जानकारी कल बता दें कि सा इसके बाद दोस्तों अगली बड़ी खबार उम्र में आईशा से 10 साल चोटे हैं, जज हरिश कुमार ने माना कि आईशा ने धवन को बेटे से 1 साल तक दूर रखकर उन्हें मानसिक की आतना जहलने को मजबूर किया, हलांकि कोट ने बेटे की इस्ताई कस्टेडी पर फैसला नहीं दिया है, धवन भारत और आश्टेल पहले उसके साथ भारत आकर रहने की बात कई थी, हलांकि बाद में वो अपने पूरू पती से कमिटमेंट के चलते अपनी बात से पीछे हट गई, इसके बाद दोस्तो अगली बड़ी खबार मोधी सरकार की अपील के बावजूद, रूस साओधी की मनमानी, बड़ी भारत की मुश्किलें, जियां दोस्तो कच्चे तेल की कीमतों में लगातार हो रही, वरदी ने तेल बाजार में उतल-फुतल मचा दी है, पहले तेल उत्पातक देशों के समू, ओपेक प्लस की और और से तेल उत्पादन में कटोती, फिर रूस और साओधी अरब की और से तेल उत्पादन में अत्रिक्त कटोती की घोशना की बाद कच्चे तेल की कीमत में लगबग 30% की बड़ोतरी हो चुकी है, भारत अपनी जरुवत का सत्यासी फीजदी से जधा तेल आयात से पूरा करता है, ऐसे मैं इसका सरभारती तेल बाजार पर भी पड़ा है, वेशविक बाजार में कच्चे तेल की कीमत नियंद्रन में रहे, इसके लिए भारत सरकार तेल उत्पादक देशों से बाचीत कर रहा है, लेकिन इसका कुछ फाइदा होता नहीं दिख रहा है, तेल बाज राइटर जोन फोसे को मिला साहिट्यक नोबेल, पहली किताब आत्मत्या पर लिखी कमेटी ने कहा वे लोगों की अनकही भाउनाएं सामने लाए। किताबों में पतज़ड का सपना भी शामिल है साहित्ते में 120 लोगों को यह सम्मान अब तक मिल चुका है साहित्ते में नोबल हासिल करने वालों में केवल 17 मैल आये हैं इसकी वज़ाय से नोबल कमिटी की काफी आलोचना भी हुई है इसके बाद दोस्तों अगली बड़ी इंस्टा फेस्बुक पर देख सकेंगे वर्ल कप के बिहाइंड दे सीन्स मेटा ने ICC के साथ पार्टनर्शिप की सूपर 50 क्रेटर्स को हर जगह मिलेगी इंट्री जिया दोस्तों सोचल मीडिया कंपनी मेटा ने वर्ल कप मेचों से जुड़े बिहाइंड दे सीन्स कवरे इसके लिए 50 क्रेटर्स का एक स्पेशल ग्रूप भी होगा जिसे सूपर 50 के नाम से जना जाएगा इस ग्रूप को मेच के पहले और बाद में फिल्ड का एक्सेस कमेंटर्टरों से बातचीत और एमबेसेटर्स के साथ बातचीत के साथ अन्य चीजों की परमिशन भी होगी केमपेन में भारत के अलग अलग शहरों के क्रेटर्स को शामिल किया गया है ताकि हर एक मेच में क्रेटर्स उपस्तित रहें और वो अपनी भाशा में से कवर कर सके मेटा ने कहा है कि यहाँ पार्टनर्शिप किसी भी ICC टूर्नामेंट के लिए अब तक की सबसे बड़ी क खबार आग से खेल रहे हैं राहूल गांदी केंद्रिय मंतरी किरन रिजजु ने बताया क्यों खतरनाख है जितनी आबादी उतना हक की मांग जी आ दोस्तों कांग्रेस के पूर्व अद्धिक्षोर वायनाड सांसद राहूल गांदी ने कहा है कि जिसकी जितनी आबादी उसका उतना हक होना चाहिए राहूल के इस बयान पर केंद्रिय मंतरी किरन रिजजु ने उन पर हमला बोलाए रिजजु ने चेताउनी देते हुए काई कि अगर जितनी आबादी उतना हक की बात होगी तो इसकी वजह से कमाबादी वाले पुरुवतर राज्यों के पहाड 24 सी फीजदी है लेकिन सरकार के 90 प्रतिशत सचियों में सिर्फ तीन ही OBC है जो देश का 5 फीजदी बजट देख रहे हैं कांग्रिस ने ताने कहा कि यह बहत ज़रूरी है कि भारत के जातिगत आंकलों को जाना जाए जिनकी जितनी आबादी उनका उतना हक हम इसके लिए प 3 सर्च लिस्ट में आपको 1MG का नाम जरूर मिल जाएगा दोस्तों आपकी जानकारी क्लिब बता दें 1MG एक यूनिकॉन कंपनी बन गई है यानि कि 1MG ने वह क्राइटेरिया पूरा कर लिया है जिसके तरत कोई भी कंपनी यूनिकॉन बन जाती है दोस्तों आपकी जानक 22 में यूनिकॉन यानि कि 1 बिलियन डोलर वाली कंपनी या बन गई आज देशबर में इसके 1000 से जादा इस्टोर्स हैं इसके बाद दोस्तों जाने एगली बड़ी खबर लेकिन उससे पहले मेरी आप से चोटी से रिक्वेस्ट है अगर दोस्तों आपको बितका मारी न्यू बंदुआ निफ्टी में भी 109 अंकों की बड़त IT, ओटो और इंफ्रा इंडेक्स में रही तेजी जहां दोस्तों शेर बाजार में गुरुवार को तेजी देखने को मिली सेंसेक्स 405 अंक चड़कर 65631 के इस्तर पर बंदुआ वहीं निफ्टी में 109 अंकों की तेजी रह वहीं PSU, बैंक, फार्मा, मेटल शेरों में दबाव देखने को मिला जबकि एनरजी MFCZ इंडेक्स गिरावट पर बंदुए वहीं दोस्तों रुपिया अमेर्के डोलर के मकाबले 5 पैसे कमजोर होकर 83 रुपे 29 पैसे पर बंदुआ वहीं दोस्तों बात करें निफ्टी 50 के टोप लूजर और टोप गेनर स्टोक्स की तो दोस्तों निफ्टी 50 के टोप गेनर्स में आजबजाज ओटो, L&T और महिंद्रा एन महिंद्रा रहे जबकि टोप लूजर्स में पावर ग्रीड हिंडाल को और NTPC रहे इसके बाद दोस्तों अगली बड़ी खबार इसके बाद दोस्तों अगली बड़ी खबार एक्टर ने मेल किया है रणवीर कपूर ने महादेव ओनलाइन गेमिंग एप मनी लोंडरिंग मामले में एडी से समय मांगा है उन्होंने दो हफते के वक्त की मांग की है एडी ने रणवीर कपूर को शुकरवार सुबह 10 बजे हाजिर होने को कहा था वहीं रणवीर कपूर एडी को मेल लिखकर उनसे दो हफते का वक्त मांगा है इसके बीछे एक्टर ने परसनल फैमिली रीजन और पहले कर चुके कमिटमेंट्स का हवाला दिया है रिपोर्ट्स की माने तो महादेव बुक एप प्रमोटर सोरब चंद्राकर की शादी इसी साल फरवरी में हुई इस वेडिंग सेरिमेनी में बॉल्यूड के कई सितारों ने शिरकत की थी शोरब की साधी दुबई में शाही अंदाज में हुई थी जिसमें 200 करोड रुपे खर्च किये गए थे शादी में कई स्टार्स ने परफोर्मेंस दिया था वहीं अब महादेव ओनलाइन गेमिंग एप मामले में रनवीर कपूर का नाम सामने आया है इसके अलावा कई दूसरे स्टार्स जैसे पाकिस्तानी सिंगर आतिफ असलम रहत फतेली खान एक्टरेस सरी लियोनी बोल्यूड सिंगर नया का कड़ और म्यूजिक कंपोजर विशाल ददलानी तक का नाम भी इस खबार 17 अक्टूबर को खालसा वहीर निकाली जा रही है ये वहीर दमदमा साहिब से शुरू होकर खडूर साहिब तरन तारन में इखटी होगी अमरतपाल सिंग की माने इस दोरान अपील की कि उनके बेटे अमरतपाल सिंग वा अन्य सातियों को डिब्रुगड जेल असम से पंज 17 अनि की इडी हर जगर पहुंच जाती है मगर मद्यप्रदेश में इतना घोटाला हुआ फिर भी यहां पर इडी नहीं पहुंचती उन्होंने कहा कि MP में महाकाल के कोरिडोर में भी घोटाला हुआ है बीजेपी की सरकार ने तो बगवान की मूर्तियों में भी घोटाला कि प्रियंका ने महांगाई से लेकर गरीबी तक के मुद्दे पर बीजेपी की सरकार को घेरा मद्यप्रदेश के थार में एक रेली को समवधित करते हुए प्रियंका ने कहा कि मुझे यह सुनके ताजूब हुआ कि प्रदान मंतरी मोदी वही बात कहते हैं जो हम कहते हैं मैं समप्रपुदा का सम्मान मालदीव के नई राष्टपती ने भारती दूट से पहली मुलाकात में ही दिखाए तेवर जिया दोस्तो भारत विरोधी रुख अपना कर मालदीव के राष्टपती का चुनाव जीते मौंबद मुईजजू ने एक बार फिर अपने तेवर दोस्तो चुनाव जीतने के एक दिन बाद ही उन्होंने गोशना की थी कि विदेशी सेनको को मालदीव से बाहर चला जाना चाहिए मुईजू का सीधा इसारा भारती सेना की ओर था भारत के 75 सेनने अधिकारी मालदीव में रहते हैं जो भारती एरक्राफ्ट का संचालन और रकराखाऊ करते हैं मालदीव में भारत के उच्चायुक्त मुन्नू मुहावर ने बुद्वार को मालदीव के नव निर्वाचित राश्पती डाक्टर मोहमद मुईजू से मुलाकात की मुलाकात के बाद मुहावर ने कहा कि मालदीव के राश्पती मुईजू से मिलकर उ MP लेक्षन 2023 चुनाओं से पहले सिवराज सरकार का बड़ा कदम, सरकारी नोकरी में महिलाओं को 35 विजदी आरक्षन, जी हां दोस्तों महिलाओं को लेकर CM सिवराज सिंग चोहान की सरकार ने एक और बड़ा फैंसला किया है, सरकार ने मद्यप्रदेश में महिलाओं के लिए स 30 प्रतिशत का अरक्षन देने का अयलान किया है, सरकार ने काए कि सीधी भरती में महिलाओं को 35 विजदी आरक्षन मिलेगा, CM सिवराज की इस गोश्टना के बाद सामान ने प्रसासन विभाग ने नोटिफिकेशन जारी कर दिया है, जिसके मताबित वन विभाग को सबी विभागों में महिलाओं के लिए 35 प्रतिशत अरक्षन का फार्मूला लागू होगा, महिलाओं को ससक्त और आत्म निर्बर बनाने की दिशा में ये सिवराज सरकार का एक और बड़ा कदम बताया जारा है, फिलहाल महिला अरक्षन प्रदेश में 33 विजदी है, दोस् इसके बाद दोस्तो अगली बड़ी खबार की रखम को देने से इंकार कर दिया, सरकार की दखलंदाजी को भी एक सिरे से नाबंजूर कर दिया गया है, अदालत को बताया गया ही कि सरकारी फंड से कोरिडोर का निर्मान हो और बांके बियारी मंदर प्रबंदन से चंदे की रखम का हिस्सा नहीं मांगा जाता, अदाल इसके बाद दोस्तो अगली बड़ी खबार इसके बादिस की चर्चा पूरे जिले में हो रही है सीवान के जेड इसलामिया कोलेज के प्रचारे इंदरिश आलम के द्वारा जारी किया गया पत्र शोशल मीडिया पर वाइरल हो रहा है पत्र में लिखाए कि सुचित किया जाता ही अगर चातर तता चातराओं को साथ में एक साथ बेठे हसी मजाग करते महाविद्याले परिशर में देखा जाएगा तो उनके नामांकन को रद्द कर दिया जाएगा ग्यातो की धारा 29 बटीस के अंतरगत इस्तापित यह एक अलप संक्यक महाविद्याले है इसके सारे प्रबंदन का अधिकार शासी निकाय में नहित है दोस्तो इस खबर के बारे में आपके विचार कमेंड बुक्स में जरूर लिखिए तो दोस्तो यह अतियाज की तमाम बड़ी खबर हैं इसके बाद दोस्तो बारी अतियाज के माइंड क्यूज प्राचीन काल में भारत का कौन सा विश्व विद्याले पूरी दुनिया में प्रिसिद्ध था जिए आपको मिल सकता है एक सर्प्राइस गिफ्ट हमारे यूटिब चैनल की और से तो दोस्तो जल्दी सपना उत्तर कम बडुक्स में लिख दीजे वडियो को लाइक कर लिए जो चनको सब्सक्राइब करके बेल आइकन भी दबा लीजिए धन्यवाद वन्द मातरम जे हिंद जे भारत